Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूँ UAE और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि दुबई या UAE का विजिट वीज़ा अब आपको फ्री में मिलेगा। अब आप अगर होम कंट्री से यहाँ आते हैं जॉब सर्च करने के लिए या जॉब करने के लिए, तो जो विजिट वीज़ा है वो बिल्कुल आपको फ्री में दिया जाएगा। क्या है पूरा अपडेट जानने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों मैक्सिमम लोग जो इस समय पे अकॉर्डिंग टू मार्केट कंडीशन चाह रहे हैं अभी कि अपने अपने होम कंट्री से जॉब लेके या कहीं पे जॉब की मतलब कि हाँ हम जाने के बाद वहाँ पे इंटरव्यूज़ वगैरह देंगे, ऐसी जॉब हाथ में लेकर आना चाहते हैं। तो मैक्सिमम लोग अभी एजेंट्स का सपोर्ट ले रहे हैं। मुझे नहीं पता क्यों इतनी सारी यूट्यूब में वीडियोज़ होती हैं कि अगर आप एजेंट का सहारा लेते हैं, बिल्कुल लीजिए, कोई गलत नहीं है इसमें, लेकिन आपको देख सुन के लेना चाहिए। किसी पे भी भरोसा आप लोग कर रहे हैं, किसी को भी पैसे दे दे रहे हैं, यहाँ आने के बाद बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे ही इंस्टाग्राम में मुझे एक बंदे ने मैसेज किया, क्या है उसकी स्टोरी मैं आपको बताती हूँ कि वो जब इंडिया में था तो उसने एक एजेंट से कांटेक्ट किया। एजेंट का ऐड उसने कहाँ देखा था, फेसबुक के ऊपर देखा था कि दुबई का या UAE का, शायद अबू धाबी का वीज़ा उनको फ्री में दिया जाएगा, कॉन्टैक्ट अस। तो उन्होंने कॉन्टैक्ट किया कि फ्री वीज़ा कैसे दे रहे हैं, वो भी विजिट वीज़ा है, ठीक है। तो उन्होंने ये शर्त रखी कि हम आपको वीज़ा फ्री में देंगे, लेकिन जॉब के पैसे जो हमको कंपनी को देने होते हैं या कंसल्टेंसी को देने होते हैं वो पैसा आपको देना होगा। तो उसके जो चार्जेस थे वो 2 लाख रुपए थे। तो वो राज़ी हो जाता है कि चलो 2 लाख रुपए मैं जॉब के लिए दे रहा हूँ, तो उसके साथ मुझे टिकट और वीज़ा बिल्कुल फ्री में मिलेगा। तो वो राज़ी हो जाता है और उसके अकाउंट में 1 लाख रुपए पहले भेजता है। 50% पेमेंट पहले देना होता है, 50% पेमेंट वीज़ा देने के बाद आता है। तो उसने 1 लाख रुपए दे दिए। उसके बाद एजेंट ने, देखिए यहाँ का विजिट वीज़ा निकालना कोई बड़ी बात नहीं होती है, टिकट निकालना कोई बड़ी बात नहीं होती है। तो और कितना खर्चा आता है आप लोग खुद जान सकते हैं कि उसने 1 लाख रुपए ट्रांसफ़र किए तो कितना परसेंट यूज़ हुआ होगा दुबई का वीज़ा, 2 महीने का वीज़ा और टिकट निकालने में। तो वीज़ा और टिकट का निकाल के उसने तीसरे या चौथे दिन ही उसका वीज़ा आ गया, उसको भेज दिया। भेजने के बाद उसने बाकी का पेमेंट मांगा और कंपनी का एड्रेस वगैरह दिया कि ये कंपनी है, यहाँ पे जॉब लगेगी, तुम वहाँ जाने के बाद कंपनी को कांटेक्ट करना, कंपनी तुम्हारा यही विजिट वीज़ा चेंज कर देगी वर्क वीज़ा में। तो वो राज़ी हो गया, वो आ भी गया। यहाँ पे आने के बाद उसने अबू धाबी में लैंड किया। अबू धाबी में आने के बाद उसने कंपनी में कांटेक्ट किया। कंपनी में जब उसने कांटेक्ट किया तो कंपनी ने बताया कि नहीं, ऐसा कोई भी हमारे पास जॉब ऑफर या ऐसे कोई भी बंदे आने की हमारे पास कोई खबर नहीं है।
तो आप सोचिए वो बंदा यहाँ पे आ गया, फ्री वीज़ा फ्री टिकट के चक्कर में यहाँ आ गया 2 लाख रुपए देकर। उसके बाद वो जब उस एजेंट को कांटेक्ट कर रहा है, वो कांटेक्ट नहीं कर पा रहा है क्योंकि फेसबुक के थ्रू उसने कांटेक्ट किया था। तो आप लोग सोचिए, फेसबुक के तो हम उसका ऑफिस नहीं जानते हैं, बार बार मैं बोलती हूँ वो लाइसेंस्ड है कि नहीं कंपनी, वो आप देखिए, वो नहीं देखा। फेसबुक में कांटेक्ट हुआ, व्हाट्सएप में यूपीआई के थ्रू उसने पेमेंट कर दिया। सारे पेमेंट करने के बाद अब वो फ़ोन नंबर बंद है। तो देखिए फ़ोन नंबर बदलना कोई बड़ी बात नहीं है, वो UAE नहीं है, UAE में एक एमिरेट्स आईडी में एक नंबर मिलता है जनरली, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है, ठीक है। इंडिया में कई सिम्स चलाते हैं लोग, तो एक सिम बंद करके दूसरी सिम चलाना कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसलिए ऐसे फेक जो एड्स आते हैं कम से कम उसके चक्कर में आप लोग मत पड़िए। यहाँ आके फिर उसको वापस जाना पड़ा, उसके 2 लाख रुपए डूब गए, समय बेकार हो गया और वो जॉब भी यहाँ पे सर्च करने के लायक नहीं है। उसने बोला कि मैं वापस जाना चाहता हूँ, मैं जॉब सर्च करने के लायक नहीं हूँ, उसके बाद फिर आऊँगा, फिर देखा जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है, ऐसा मत कीजिए आप लोग। बार बार हम लोग वीडियोस के थ्रू बताते हैं कि आप लोग बिल्कुल एजेंट की हेल्प लीजिए, लेकिन ऐसे एजेंट्स की हेल्प मत लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.